Hello friends, welcome to the Future Pharmacist YouTube channel. आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं कि आप pharmacognosy का स्टडी किस तरह से कर सकते हैं GPAT की प्रिपरेशन के लिए। अगर आपने हमें अभी तक Instagram या Facebook पर फॉलो नहीं किया है तो हमें वहाँ पर फॉलो कीजिए। वहाँ पर हम डेली नए पोस्ट डालते हैं, आपको उसकी लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं कि pharmacognosy ये जो हमारा सब्जेक्ट है, इस सब्जेक्ट के अंदर हमें क्या इंपॉर्टेंट होता है GPAT के लिए, वो कौन से पॉइंट है, वो कौन से एरियाज है pharmacognosy के लिए जो हमें GPAT में अक्सर पूछे जाते हैं। तो इसी तरह से कुछ और भी इंटरेस्टिंग पॉइंट हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं, तो अंत तक बने रहिएगा। इस लेक्चर की pdf भी आपको मिल जाएगी, वो कहाँ से डाउनलोड करनी है ये भी मैं आपको आगे वीडियो में बताऊंगा। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। अगर आपको GPAT के अंदर गुड स्कोर करना है तो आपको pharmacognosy को कभी भी निगलेक्ट नहीं करना चाहिए। ये बहुत ही स्कोरिंग सब्जेक्ट है। इसके अंदर हमें मेनली क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। फाइटोकेमिकल क्लासिफिकेशन जो प्लांट का होता है उसके अंदर क्वेश्चन आ सकते हैं। उसके बाद इम्पोर्टेंट फाइटोकेमिकल्स उसमें से भी क्वेश्चन आ सकते हैं। फिर chemical test and biotechnical aspect, ये जो कुछ इंपॉर्टेंट एरिया है इसमें से हमें क्वेश्चन आ सकते हैं। इन सभी पॉइंट को हम इन डिटेल में डिस्कस करने वाले इस वीडियो में। अगर आपको pharmacognosy की स्टडी करनी है तो आपको टू बुक्स बहुत ही इंपॉर्टेंट होती है। उसमें से फर्स्ट वाली बुक्स है ट्रिस एंड इवांस वाली, जो बेसिक कंसेप्ट जो हमारी होती है pharmacognosy की उसको क्लियर करने में बहुत ही हेल्प देती है। और उससे भी बढ़िया एक बुक है, वो है pharmacognosy की सीके कोकाटे सर इनकी बुक्स। ये भी बुक्स बहुत ही बेसिक इंफॉर्मेशन देती है हमें प्लांट और उसकी प्रोफाइल जो होती है उसके बारे में। तो चलिए अगले पॉइंट की तरफ बढ़ते हैं। pharmacognosy एक ऐसा सब्जेक्ट है, इस सब्जेक्ट के अंदर आपको स्ट्रिकी क्वेश्चन पूछे नहीं जाते। इसके अंदर जो भी क्वेश्चन आते हैं वो स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन होते हैं। जैसे कि हम जानते हैं कि फार्मास्यूटिकल केमिस्ट्री या फिर organic chemistry, mainly organic chemistry से हमें बहुत ही स्ट्रिकी क्वेश्चन पूछे जाते हैं, लेकिन इसके अंदर यानी pharmacognosy के अंदर हमें सीधे और डायरेक्टली इजीली क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो ये सब्जेक्ट है बहुत ही इजी होता है अगर आपको पूरे के पूरे ड्रग्स याद है तो। आप में से बहुत से लोगों को क्वेश्चन होता है कि pharmacognosy के अंदर जो GPAT में सिलेबस है उसमें से कितने क्वेश्चन आ सकते हैं हमें GPAT के लिए। इसका कोई स्पेसिफिक आंसर नहीं है। जनरली आपको क्वेश्चन 10 या 20 क्वेश्चन आ सकते हैं, इसका कोई रेंज नहीं है। हर साल क्वेश्चन की जो रेंज होती है वो डिफरेंट होती है as compare to previous years. हो सकता है आपको इस साल 10 या 20 क्वेश्चन आ सकते, अगले साल 20 या 25 क्वेश्चन आ सकते। इसकी कोई हमें गारंटी नहीं कि इस साल हमें इतने ही क्वेश्चन आ सकते। जैसे कि हमने प्रीवियसली डिस्कस किया है कि phytochemical classification is the one of the important area in pharmacognosy in point of view of GPAT. So pharmacognosy के अंदर जो क्लासिफिकेशंस होते हैं वो बहुत ही इंपॉर्टेंट होते हैं और ज़्यादातर क्वेश्चन हमें इसी क्लासिफिकेशन से आ सकते हैं। तो एक एग्जाम्पल के हेल्प से हम समझने की कोशिश करते हैं कि क्वेश्चन किस तरह से आ सकते हैं। जैसे कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं कि यहाँ पर हमें एक ड्रग दिया है, that is Rauwolfia, Rauwolfia serpentina. तो ये जो ड्रग है, ये ड्रग मेनली रूट्स और राइ-, राइजोम की कैटेगरी में भी आ सकता है, या फिर हमें इसका अलग से क्वेश्चन पूछा जा सकता है, जैसे कि, कि आपको यहाँ पर कुछ, आपको यहाँ पर जैसे ये डायग्राम दिखाई दे रही है, ये डायग्राम के अंदर हमें इंडोल रिंग दिखाई दे रही है। तो क्वेश्चन यहाँ से यही भी आ सकता है कि रॉल्फिया जो ड्रग होता है हमारा वो किस रिंग से बिलोंग करता है। सो उसका आंसर होता है इंडोल। मे भी आपको अदर ऑप्शन दिए जा सकते हैं, पायरल हो सकता है, बेंजोइमिडाजोल हो सकता है। इस तरह से आपको वहाँ पर ऑप्शंस दिए जाते हैं। तो हमेशा ध्यान में रखिएगा कि उस पर्टिकुलर ड्रग किस कैटेगरी के अंदर आ सकता है। क्या होता है कि एक पर्टिकुलर ड्रग्स उसकी डिफरेंट कैटेगरी भी हो सकती है, जैसे कि एक ड्रग केमिकल क्लासिफिकेशन के अंदर भी आ सकता है और टैक्सोनॉमिकल क्लासिफिकेशन के अंदर भी आ सकता है। सीके कोकाटे के अंदर आपको इन सभी क्लासिफिकेशन का इन डिटेल में स्टडी मिलेगा। वहाँ पर आपको जो एग्जाम्पल दिए बस उन्हीं पर्टिकुलर एग्जाम्पल को आपको ध्यान में रखना है, उससे ज़्यादा आपको एग्जाम्पल ध्यान में रखने की भी कोई ज़रूरत नहीं है। ये जो आपको टेबल दिख रहा है, इस टेबल के अंदर से भी आपको क्वेश्चन आ सकते हैं, जैसे कि ट्रोपिन अल्कोलाइड, ये जो रिंग सिस्टम है, इस रिंग सिस्टम के अंदर कौन से ड्रग्स आ सकते हैं। यहाँ पर हमें जैसे हम दिख, हम देख सकते हैं यहाँ पर धतूरा है, हायोसाइमस है, ये जो ड्रग्स है ये ड्रग्स आते हैं ट्रोपिन अल्कोलाइड की कैटेगरी के अंदर। अब यहाँ से क्वेश्चन वाइस वर्सा रिवर्स भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है, जैसे कि धतूरा जो हमारा ये केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट है, ये केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट किस रिंग को कंटेन करता है, किस रिंग सिस्टम को कंटेन करता है। तो यहाँ इसका सिंपल आंसर होता है ट्रोपिन अल्कोलाइड। आपको अगर ऑप्शन दिए जाने होते हैं तो आपको ऑप्शन दिए जा सकते हैं इंडोल अल्कोलाइड, क्विनिन अल्कोलाइड या फिर आइसोक्विनिन अल्कोलाइड। इस तरह से आपको क्वेश्चंस आ सकते हैं। जो जैसे हमने देखा यहाँ पर धतूरा के ऊपर क्वेश्चन आ सकता है, या फिर हमें और क्वेश्चन आ सकता है इंडोल अल्कोलाइड का एग्जाम्पल दीजिए, या फिर पपावेरिन जो है वो किस रिंग सिस्टम के अंदर आता है। तो इस तरह से ये जो क्वेश्चन है ये फाइटोकेमिकल क्लासिफिकेशन के ऊपर पूछे जा सकते हैं। तो अगला जो क्लासिफिकेशन है उसके अंदर हम किस तरह से क्वेश्चन आ सकते हैं वो देखेंगे। जैसे कि मैंने आपको पहले ही बताया, क्लासिफिकेशन के अंदर भी बहुत सारी कैटेगरीज होती है। यहाँ पर क्लासिफिकेशन केमिकल स्ट्रक्चर जो होता है उसके ऊपर भी हो सकता है, टैक्सोनॉमी होती है उसके ऊपर भी हो सकता है। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, ये भी एक वन ऑफ द कैटेगरी है क्लासिफिकेशन की। यहाँ पर आपको सिंपल क्वेश्चन आ सकता है, नक्सोमी का जो हमारा ड्रग है वो प्लांट के किस पार्ट से लिया जाता है। तो यहाँ पर हमारा सीधा आंसर होना चाहिए सीड्स का, क्योंकि ये जो नक्सोमी का ड्रग होता है वो सीड से बिलोंग करता है। इसी तरह आपको नटमेग के ऊपर भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि नटमेग है ये क्या लीव है या सीड है या फिर वुड है, इस तरह से क्वेश्चन आपको पूछे जा सकते हैं। नेक्स्ट जो क्वेश्चन आ सकता है वो बायोलॉजिकल सोर्स से आ सकता है। तो बायोलॉजिकल सोर्स जो होता है उसके अंदर हमें मेनली तीन चीज़ों के बारे में फोकस रहना चाहिए। एक होता है पार्ट ऑफ द प्लांट, दूसरा बायोलॉजिकल नेम और तीसरा होता है उस प्लांट की फैमिली कौन सी है। जैसे कि अगर हम एग्जाम्पल के तौर पर लेते हैं तो जितने भी अल्कोलाइड होते हैं, जितने भी अल्कोलाइड उसमें से मैक्सिमम अल्कोलाइड ये जो होते हैं वो सोलेनेसी फैमिली से बिलोंग करते। ये एक आप ट्रिक इस्तेमाल कर सकते हो अपने ड्रग्स को ध्यान में रखने के लिए। तो जैसे हमने अभी डिस्कस किया उसी पॉइंट को हम एग्जाम्पल के थ्रू समझने की कोशिश करते हैं। जैसे कि हम यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर एक क्वेश्चन है, what is a biological source of Alexander senna. तो यहाँ पर आपको चार ऑप्शन दिए गए हैं। इसी तरह से सिमिलर टाइप ऑफ क्वेश्चन हमें पूछा जा सकता है, what is a family of senna drug, what is a synonym of senna drug. So इस तरह से हमें क्वेश्चन GPAT के अंदर आ सकते हैं बायोलॉजिकल सोर्स के ऊपर। तो जैसे हमने देखा कि बायोलॉजिकल सोर्स के ऊपर हमें किस तरह से क्वेश्चन आ सकते हैं, जैसे बायोलॉजिकल सोर्स एक इंपॉर्टेंट सेक्शन है हमारे pharmacognosy के लिए, वैसे ही केमिकल टेस्ट जो होती है उसके ऊपर भी बहुत बार क्वेश्चन आ चुका है। मेनली जो क्वेश्चन आते हैं जो हमारे अल्कोलाइड कैटेगरी के जो ड्रग होते हैं उनकी जो टेस्ट होती है उन टेस्ट के ऊपर मैक्सिमम टाइम क्वेश्चन पूछे गए। जैसे कि हम यहाँ पर देख सकते हैं एक साइड में हमें फाइटोकेमिकल्स दिए गए हैं और दूसरे साइड में उनकी केमिकल टेस्ट दी गई है। जैसे कि अल्कोलॉइड्स, अल्कोलॉइड्स को किस टेस्ट से हम आइडेंटिफाई कर सकते हैं, यहाँ पर हम नीचे देख सकते हैं। सेकंड लाइन के अंदर हमें पूछा गया है प्यूरिन अल्कोलॉइड्स, उसकी जो टेस्ट है उस टेस्ट का नाम दिया है। उसी तरह से मीनवाइल अमाइनो एसिड, फिर टैनिन, फिर स्टार्च। इस तरह से हमें जो फाइटोकेमिकल्स है और उनकी जो रिस्पेक्टिव केमिकल टेस्ट है उन केमिकल टेस्ट को आपको ध्यान में रखना है। और केमिकल टेस्ट को ध्यान में रखते हुए आपको एक चीज़ और भी ध्यान में रखनी है कि उनकी जो एंड प्रोडक्ट होता है, एंड प्रोडक्ट मीन उनका जो कलर होता है जो एंड में हमें दिया जाता है, उस कलर को भी आप अपने नोट्स के अंदर हाईलाइट करके रखिए, क्योंकि उसके ऊपर भी कभी-कभी क्वेश्चंस आ सकते हैं। इसी तरह से दोस्तों हमें कभी-कभी क्या होता है, जो हमारे ड्रग्स के अडल्ट्रेंट्स होते हैं उसमें से भी क्वेश्चन आ सकता है। हमारे ड्रग के जो स्पेसिफिक यूजेस होते हैं उसमें से भी हमें कभी-कभी क्वेश्चन आ सकता है। तो आप जब भी ड्रग्स को पढ़ते हैं तो हमेशा याद रखिएगा कि आपको जो ड्रग की जो मेन प्रोफाइल होती है, मेन प्रोफाइल यानी ड्रग का जो बायोलॉजिकल सोर्स, फिर उसका होता है फैमिली, फैमिली के बाद केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट, फिर उसके बाद यूजेस, कभी-कभी उसकी जो फिजिकल प्रॉपर्टी जो होती है ड्रग्स की उसके ऊपर फिजिकल प्रॉपर्टी यानी कि उसका ड्रग्स का स्ट्रक्चर किस तरह से, अगर वो वुड है तो वुड के ऊपर क्या लाइनिंग है, लाइनिंग है तो उसका सेफ किस तरह से है। इस तरह से हमें क्वेश्चन आ सकते हैं GPAT के लिए।
तो दोस्तों ये थी वीडियो को वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। इस लेक्चर की pdf आपको हमारे वेबसाइट के ऊपर मिल जाएगी और उसकी लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। Thanks for watching video.